आराक जी और किस द्रस नहीं करना है जैसा पहली बात जो है गन जो है गन लिफार के बिढ़र के अंदर रखें गन से मार मत रखें तरे बहुति रहें को खिए नीज कर्ने करना है इसके भी करना हो खिर आप इंड़के तरो नहीं रखें अलकॉयल स्टार्ट होने से पहले मैं आपको पता दो कि आज के वीडियो में यह उनके लिए खास करके है जिनके पास यह गन अल्रेडी है या जिन्हों ने हमसे पर्चेस की है हम उनके लिए वीडियो बना रहे है कि कई लोगों से दिक्क्त हो जा थी या वो धंसी यूज नहीं कर पात होते हैं इसमें क्या-क्या इशूस है तो बहुत बड़ी वीडियो बनने वाली है और काफी रॉव वीडियो होने वाली है बट अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो चानल को सब्सक्राइब कर सकते हैं बैल आकन को हिट कर सकते हैं तो पहली बात जब आप हमसे खरी पीसस अफ आर्ट है यह कोई नॉर्मल गन नहीं है आपने इसके लिए बहुत पैसे खर्च किये हैं इस एक्सपेंसिव गन बट बिलीब मी यह काफी अच्छी है बरेटा 500 यह वन पैशन गन आपके पास अभी पड़ी वी है तो मैं आपको यह देगर के सम्झाने वाला हूं वीडियो लंबी हो सकती है बैट मैं आपसे रिक्व्एक्स करूंगा वीड़े को पूरा देखें ताकि आपको दूस औरंस पपता हुँ साथ में आपको एक ऐसा पेपर में मिलेगा मैं आपको नि कि बीकीं और बार नहीं को को EVER संब करें इसके इसका से करें जो एक गन जो है गन बॉक्स के अंदर रखें, गन सेफ करें, बाहर मत रखें, गन को जो है इधर दुरमात रखें, गन को कभी भी लोड़ेड ना रखें, CO2 और BB जो है अलगले रखें, गन को किसी की तरह पॉइंट नहीं करना है, हमेशा एजूम करना है, गन लोड़ेड है, इसके ट्रिगर पे कभी भी आप फिंगर नहीं रखें, जब मेरी पुरानी वीडियो में आपने देखा हुगा, मैं भी ट्रिगर पे फिंगर बहुत रखता था, जब मैंने बहुत सारी ट्रेनिंग ली तो इसके बाद से जो है, अब मैं ट्राय करताओगी, इसके उपर पॉ कि आसपास कोई range में है तो नहीं, कभी भी छहत पर फायर नहीं करना है, कभी भी ऐसे जगह पर फायर नहीं करना है, जब पता नहीं हो beyond क्या है, कभी भी खड़की से बाहर गोल या नहीं चलानी है, यह सब चीजों से दूर रहना है, और हमेसा जाद रखें कि आप करेक्ट हमारे कई client खाद हुआ है उनका barrel पूरा खराब हो गया है और वो फिर repair नहीं होता है हमेशा जो है गंद के अंदर कुछ भी फसा ना हो कोई भी गंदगी न डालें उसके अंदर किसी भी मड में मड डालें पानी में मड डालें इन सब चीजों से दूर रखना है इसके अंदर कभी भी कोई अनबस्ट्रक्टेट चीज मतब कभी भी इसके अंदर कॉर्क या कुछ ऐसा चीज़े नहीं डालनी है मिट्टी में तो कभी डालना ही नहीं है दूसरा इसके अंदर से करा magazine निकाल भी दोगे तो भी हो सकता इसमें से चर्रे निकल जाए मैं avoid करता हूँ कि मैं camera को भी दिखा हूँ कभी भी किसी कोई सामने हो तो उसके सामने जो है बैल को point नहीं करने है दूसरा क्या है कि इसको खास maintenance के जुरूद नहीं है बट आप इसके अंदर जो है pelgan oil हर 2-4 cylinder के बाद एक pelgan का एक burn डालें ताकि गन जो है lubricated रहे दूसरा अपने मर्दी से को दूसरा oil मट डालें और सबसे बड़ी जो है बाद यह है आपकी गन बहुत महेंगी है अच्छी है ठीक है इसके अंदर अच्छे से care करेंगे तो आपकी गन जो है हमेशा lifetime चलेगी थोड़ी सी और बात इसके अंदर barrel में नहीं देख रहा है किस किसी को सब्सक्राइब हु nom जिलिक मैं आपना अंटर spirituality में आपने दिया है आप को दआड़ी प्रूफ हे तो इगन आपकी यह, इसको कभी भी रूमीन को नहीं छोड़ना हमेशा Almira pack करके रहें अगर आप possible हो अल्मीरा खरीन लें अल्मीरा के अंदर उसको रखें या गने करी है कभी भी इसको बच्चों के आप देखा है मैंने ग्लाइन को वो यूट्यूब के वीडियो देख लेते हैं और फोस्ते हैं कि चलो हम भी खो सकते हैं तो आप बहुत तगड़े एक्सपर्ट हो फिर ठीक है या फिर आप खोल रहे हो तो डोंट एक्सपर्ट की कोई दूसरा घर कोई भी गहन या कोई भी जब आप खोल लेते हो जनली जो है वो अगर आपने कुछ तोड़ दिया तो फिर रिपेर नहीं होता है और यह सब गंस वैसे भी जो है कोड़ी सी दिक्कत है तो इन सब पातों का आपने खास धियान रखना है अब गन पर आते हैं गन के बारे में जब आपने खरीद लिया और गन बॉक्स जो है एक जो आप हमसे खरीदेंगे उसको इस्तमाल करें बट इस गन बॉक्स को फेकना नहीं है और आप देखते हैं जैसे आप मुवाइल को रखने समाल करके वैसे रखना है अब इसके अदर आपको आएगा क्या-क्या इसे आप खोलेंगे तो आप देख होंगा इसलिए वीडियो लंगी है दूसरा चानल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि इसके अपडेट से रहें कि यह उमरक्स की डिटेल आती है ठीक है उनके उसको यह इसकी मैनुल है इसको पढ़ना है आपको यह अलगला लैंग्वेज में है इसके अंदर बहुत सी ची नहीं क्या है तो उसका मतलब में एक रूकर में डाल करते हैं यह तो आपके लिए सब्सक्राइब करना है और लोगह टाइब ही और आपके पास तो है और रिस्पेक्ट अगर आप उसको अच्छे से रखोगे तो सारी जनरेशन हो सकता आप अपने से अपने बच्चों को अपने पोतों को भी गिफ्ट करके आ सकते हो अगर आप ऐसे हरकते करोगे तो गन भी खराब हो जाएगी और इंडिया में गन्स के इसको एक ढांट में भी यह जांते हैं यहां आप इसको स्लाइड के लिवर बो टे है इसको मैगजिन जाइशन निकलता है यह जो है कर दोगे तो यह फायर निकरता आपकी तक यə इसका जो है safety और इसका फीचर है अब नीशे लागे करो कि इसको तो इससे गोलिया जो है नहीं चलती है दूसरा इसके दर क्या-क्या चीजें है अलग-अलग जो फॉल्ट से करने का इसमें क्या फॉल्ट हो सकता है अगर आपको छर्रे कम निकलता है तो इसको आप पढ़िए दूसरा इसके दर बताए कि कैसे लोड करना है CO2 यह बहुत इंपोर्टन है हमारे कई क्लाइंट जो है कई और सौ में से सारे के सारे हजार में से एक क्लाइंट ऐसा होता है जब उस गन को लेते हैं यह यह ठंक से लोड नहीं करते हैं तो इसका पूरा का पूरा बैरल कैसे इम करना है आप समय देखिए इसमें बता गया है हर एक गन में अलग अलग प्रोसीजर होता है तो मैं आप बताईए मुझे कमेंट करके कि किस गन का मैं आगे बनाओ तो इसमें मैं बनाओंगा दूसरा यहाँ आप देखोगे कि फ्लॉवाली जो है बीबी नहीं इसमें बनते हैं अका सब्सक्राइब खरी आप कर देखाता है और अप अपने गन खरीद लिया है और मुझे ऐसा लगता है कि आपने इसक बात करो कि खरी सकते हैं उसमें पूरा जो है क्लिनिंग का डिटेल दिया गया अब चलिए आपको दिखाता है उसको यूज कैसे करते हैं सबसे पहले आपको क्या कैची है यह इस इस कॉल एलन की आपको चाहिए बीबी यह आप देखे तो बीबी सारी अगर आप परफेक्टली देखो कि बिल्कुल स्मूध ह यह में कोई भी जो है लाइन नहीं है कोई भी टेड़ा मेरा नहीं है क्योंंगी जै इंसको फाय क्यासे करना है सबसे पहले आपको इसे magazine catch को release करना है आप इनको side में रख सकते हैं अब आप चाहें तो इसके अंदर co2 पहले से भर सकते हैं या आप बाद में भर होगे क्योंकि एक पर आप co2 भर दोगे तो आपको कई बार magazine को fill करना पड़ेगा तो आप पहले भी भर के रख सकते तो आप co2 कैसे भरे important है यह पूरी वीडियो जो है इसलिए बनाई जा रही है क्योंकि कई लोगों को co2 भरने में दिक्कत आती है तो उसको ध्यान से दिखना है इसे अराम से खोलना है खोलना पार्ट बहुत easy है सभी लोग कर लेते हैं अब आपको इस यूटू लेना है और इसे अराम से ड्रॉप कर देना है इसमें कोई rocket science नहीं है दूसरा अब आप इसे capsule को लेते हो अब होता क्या है कई लोग क्या करता है ऐसे टेडर डाल देते हैं टेडर नहीं डालना है कर लोग इसे ऐसे डालके कस्ते हैं जब वो ऐसे करते हैं तो यह पूरा यह जो है डामेज गाता है और यह जहीं जो मेट्रेल से बना वाए लिवी से नहीं बना हुआ वह बहुत इसली कट जाता है और ये पर कट गया तो आपको बिकार हो जाता है और आपको ये मैगजिन मिलेगा नहीं कभी अगर मिलेगा भी तो 15-16000 रुबे गा मिलेगा और वो बहुत एकस्पेंसिव जाता है और बात ऐसा नहीं कि पैसे से भी आप खरीद दे सकते हैं, इनकी जो बहुत सौटेज रहती है, तो ध्यान दे रहे हैं, इसको अराम से डालना है, अलाइन होने के बाद, इसे डाल करके, आप इसे घुमाऊगे, अगर तो यह परफ्रेक्टली अलाइन है, तो यह बड़े प् गुमाऊँगा, मैं चाकर के भी गलत नहीं यूज कर भाना हूँ, क्योंकि मैंने काफी प्रैक्टिस कर लिए, अग्जामपल लगाता हूँ, अगर आपने सुमिल ऐसे टेडा मेडा करके डाल दिया, तो जब आप घुमाऊँगे, तो थोड़े सा दिक्कत होता है, फिर जैसे से आप प्यार से घुमाऊँगे, तो अपने आप जा करके एक टाइम के बाद ये सेट हो जाएगा, अब क्या करना आपको ध्यान से, इसे पकड़ना है, और इसे घुमाना है, कैसे? एक हलकी से आती है वाज, और आपको हलका और टाइट करना है, कई लोग क्या करता है, इसके बाद भी ना पूरी दम लगा के घुमाते रहेंगे, उससे क्या होगा? अंदर का पूरा पिन डामेज जाएगा, अंदर का पूरा ये सर्कल डामेज जाएगा, और पूरी गण ज अंबरबाद हो जाएगी, आपका गन बिकार हो जाएगा, तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है, हलका करना है, यह आपकी गन है, इसको प्यार से समाल करना है, इसके पर जोड जबरस्ती नहीं करना है, जब आपका एक स्यूट लोड हो गया, यू आर फ्री, आप क्या करना ह है है आपको आप इसे लीजी यूज या फिंगर आपको फिंगर मेल का इस्तुमाल करना है इसके बीच में आपको उगली दबाना है अंदेन यू पुल इट बैक यहाँ पर क्या होता जब आप इसको स्प्रिंग को बाहर खीचोगे तो सब एक साथ एक अठ्थे होते हैं तो क आपको आपको वेरी नाइस आपका फिंगर जो है स्ट्रॉंग होना चाहिए नेल्स और इसके अंदर बीबी डाल सकतो यहां से अवर ड्रॉप इट अब इसकी जो है मैगजीन कपैस्टी अठारा राउंड की है एंसी से मुझे काफी अच्छी लेसन सीखने को मिला है कि बीबी लोड करके नहीं रखेंगे तो मैं इसके अंदर अल्मूस्ट अठारा राउंड मैंने भर दिया है अब चलिए मैं आपको इसको फार करके दिखाएंगे तो आपको आपको दिखे और आपको मजाने वाले हैं तो लेट्स गो तो आप देख पार हो बरेटा इसके क्यों नहीं कर रही है सेफटी पर गन को हमेशा सेफटी पर रखना है और तभी इसको चलाना आप देखो कितना भी मैं इसको फार करूं यह फार नहीं होगा अब जब मुझे से चलाना है तो मैं सबसे पहले क्या करूंगा इसे सेफटी से निकालूंगा सेफटी से निकालन दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, आपने देखा ये फायर हो रहा है, अब कई लोग क्या करते हैं, वो फटाफट फायर करेंगे, फटाफट मतलब कैसे, ऐसा नहीं करना है, ऐसा करोगे आप तो गन आपकी डामेज वेगी, फुली ओटमाटिक नहीं है, समी सकती है, अभी मैं इसको दुबारा फार लोड करूँगा, और आपको दिखाऊँगा, चलिए आपको दिखाता हूं, दुबारा लोड कैसे करते हैं, इसको दुबारा से पीछे खीचेंगे और इसके अंदर दुबारा से जो है बीवीस लोड करते जाएंगे बड़े अराम से करना है कई लोग क्या करते हैं आदा भरते स्प्रिंग छोड़ जाते हैं ऐसा नहीं करना इससे भी जो सामना का आपका डामज हो जाएगा एक बार जब आपकी गण फायर हो जाए तो कैसे लोड करना है आप देखोगी जब यह मैगजिंग खाली हो एती तो यह पीछे आ जाएगा तब आपको इसको सिर्फ बड़े प्यार सबने डालना है और आपको इसको रिलीस करना है और यह फायर के लिए रेडी है यह लोड़ जैसे मेरा बीबी खतम होगा यह पीछे लॉक हो जाएगा और मैंसे रिलीस कर दूँगा हमने दो मैगजिंग पूरा फायर किया है अब इसके दुबारा से भरेंगे चलिए दिखाते हैं दुबारा से आपको सेम प्रोसियर करना है लोड करना है रिलीस इस साइड मैं थोड देखा अपने अठार राउंड फायर हुआ और यह खाली तो इसको फिर से हम निकाल लेंगे हमने पूरा तीन मैगजिंग फायर कर लिये हैं दुबारा से लोड करेंगे इस साइड में इधर फायर करता हूँ जैसे ही बैंग खाली होगा यह पीछे लॉक हो जाएगा जादर के से उस्में हमने से चार वरवाः फायर कर दिया है दुबारा से हम इसको लोड करेंगे फिर साइड में फायर कर लिया है इसको लोड करेंगे रिलीज अब हम थोड़ नीचे फायर करते हैं आट राउंड ये फायर हो गये हैं अगर आपने नोटिस किया होगा तो एक बार डवल फायरिंग हुआ था इसका मतलब इसकी ग्यास जोग कम हो रहा है बट आपने देखा ये 90 राउंड फायर कर चुका है जो लोग ऊसते हैं एक सेयोटो संदिर से कितनी राउंड फायर होते हैं 60-90 तक हो सकते हैं 40 से आप लागे चलो 40-90 अभी 90 हो चुक है मुझे ऐसा लगता है अभी भी 20 राउंड फायर हो सकता है छले देखते हैं अब इसके अंदर में इसे लोड करूँगा पांच मैंने फायर कर दिया ये 6 है जब भी आपके गेन में कभी ऐसा issue आ है इसका मतलब का गयास खतम हो गया इसकी magazine निकालके देखते हैं यह पूरा खतम हो गया बड़ इसके अंदर से हमने 5 magazine fire किया 5 magazine 18 पंची 90 90 राउंड अच्छा चला उसके बाद गयास खतम होगी और जब आपकी गयास खतम होगा तो जनरली यह फुल आटोमाटिक हो जाएगा गया इसके अंदर से बीबी जातर फायर होन लेंगे बड़ आपने देखा यह काफी अच्छा है अब जैसे आप हमने इसको fire कर लिया आपकी CO2 खतम हो गया लोग क्या करते गन को वैसे ही रख देते हैं ऐसा नहीं करना है आपका CO2 खतम हो चाहे ना हो कभी भी गन को ऐसे नहीं रखना है सबसे पहले आपको क्या करना है magazine निकालना है इसके बीबी देखने है अभी हमने इस से 96 राउंड भी fire किया था बट छे में में जोगास खतम होगी थी फुल लोट राट खोकर के सारी खतम होगी थी बट हमेशा जब भी बचे रेट सारे बीबी इसको बाहर निकालना है बट क्योंकि हमारा पर बचा नहीं है सारे बीबी अमने यूज कर लिए अब क्या करना है कभी भी यूटी को जो है बाहर निकाल लेना है दूसरा को उसके बाद जो है दूबारा इसको क्याप कर देना है तो सब्स्रास अंद ज्वाम एरशीवाख sound ताकि हमको पता हो कि आपकी गन जो है properly use हुई है जब भी हम हमारे पास factory से भी गन आती है तो भी हम इसको इसको इस्तमाल करके ही client को भेजते हैं ताकि हमें पता हो कि आपके पास गन जा रही है बिल्कुल सही जा रही है तो क्या करना है जब आपका co2 बाहर निकल गया आपने co2 cylinder को बाहर रख देना है गन आपकी जो है बिल्कुल खाली होगी अब आप इसके अंदर magazine लगा सकते हैं और इसे आप gun box में रख सकते हैं अगर आपके बास customized gun box है तो magazine को आप अलग रखोगे गन को अलग रखोगे और जैसा कि मैंने starting में बताया 3-4 बातों को धियान रखना है co2 कभी अंदर stroke करने रखना है और इसको properly align करके चलाना है I hope आपको सब कुछ clear हो गया है बट अगर आपको तब भी कुछ clear नहीं हो तो आप हमारे customer care से बात करिए जिनसे भी आपने खरीदा होगा आपका point of contact होगा POC जिससे आप भी आपने हमारे team में जिनसे भी बात करिए खरीदा होगा आप उनको WhatsApp कर सकते हैं हमारे customer care जो है सुबह 10 से लेकर के सामके 6 बे तक है हम next day Sunday को हमारे office में छुट्टी होता है अगर आपने इसको खरीद दिया तो आपको अलड़ी पता है हमारे website से कैसे बाय करते है बट in case कोई देख रहा है इस वीडियो को और आपको उसे खरीदना चाहता है आपको पता इसे कैसे खरीदना है इसे खरीदने के लिए हमारे website पर जाना पड़ता है य्हाइ बाल़ी आपको पता है